Welcome back to Malviya CAD solution. आज हम लेकर आए एक नया प्रोजेक्ट। इसमें आज हम बनाने वाले हैं Wire Rope Clamp. ये 20 एम एम इसकी कैपेसिटी है और यहाँ देखिए एक U-bolt है जिसमें दो नट लगी हुई है और एक ये इसका मेन एडेप्टर है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट भी कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसका फर्स्ट पार्ट हम क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले U-bolt हम क्रिएट करेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले फ्रंट प्लेन सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे एक सेंटर लाइन हमें क्रिएट करनी है। इसकी लेंथ रहेगी 30 एम एम। सिंपली लाइन को सिलेक्ट करना है, ओरिजिन पॉइंट को सिलेक्ट करना है, मेक रिलेशन मिड पॉइंट और ओके करना है। तो अब लाइन क्रिएट करेंगे एक वर्टिकल लाइन यहाँ पे, फिर से एंटर करेंगे तो लाइन फिर से एक वर्टिकल लाइन यहाँ पे क्रिएट करनी है। सिलेक्ट लाइन, इन दोनों को लाइन को सिलेक्ट करना है और मेक रिलेशन इक्वल, और इसकी हाइट रहेगी 40 एम एम और ओके करना है। 3 पॉइंट आर्क हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमारा ये स्केच क्रिएट हो गया है। इसे क्लोज कर देना है। एग्जिट करने के बाद हमें फीचर में जाना है और Swept boss बेस अप्लाई करना है। स्विफ्ट, Swept boss बेस में यहाँ पे सर्कुलर प्रोफाइल पे सिलेक्ट करना है। सर्कुलर प्रोफाइल पे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है और सिलेक्शन मैनेजर में जाना है। सिलेक्शन मैनेजर में जाके ये फर्स्ट लाइन सिलेक्ट करनी है और ओके करना है। ओके करने के बाद यहाँ पे इसका डायमीटर 10 एम एम अप्लाई करना है और ओके कर देना है। फिर से स्केच को हम शो करेंगे। फिर से हमें Swept boss बेस में जाना है, सर्कुलर प्रोफाइल। फिर से राइट राइट सिलेक्ट, राइट क्लिक हमें करनी है और सिलेक्शन मैनेजर में जाना है। यहाँ पे फिर से एक लाइन यहाँ पे सिलेक्ट करनी है और ओके कर देना है। इसका डायमीटर भी 10 एम एम अप्लाई करना है और ओके कर देना है।
फिर वापस Swept boss बेस में जाना है, circular profile, right click, selection manager, और इस बार इस सर हाफ सर्कल जो थ्री पॉइंट आर्क हमने क्रिएट किया था इसे सिलेक्ट करना है और ओके करना है। और इसका डायमीटर हमें नाइन एम एम अप्लाई करना है और इसे क्लोज कर देना है। तो इस तरह से देखिए हमारा ये यू यू क्लैम्प की जो U-bolt है उसकी बॉडी तैयार हो गई है। अब सिंपली हमें इसमें चैम्फर अप्लाई करना है, तो फिर चैम्फर पे सिलेक्ट करेंगे, 0.5 का चैम्फर हमें अप्लाई करना है। तो ये वाली फेस को सिलेक्ट करना है, फिर इसकी एज को सिलेक्ट करना है, फिर ओके कर देना है। तो देखिए इस तरह से चैम्फर हमें अप्लाई कर दी है हमने। अब हमें क्या करना है, होल विजार्ड है, इसके ड्रॉप डाउन में जाना है और Thread को सिलेक्ट करना है। Thread को सिलेक्ट करने के बाद हमें इस वाली एज को सिलेक्ट करना है। Thread लोकेशन, Thread लोकेशन हमारी ये रहेगी और यहाँ पे ब्लाइंड रिवॉल्यूशन और अप टू सिलेक्शन, तो हम अप टू सिलेक्शन को सिलेक्ट करेंगे। अप टू सिलेक्शन को सिलेक्ट करने के बाद अप टू सिलेक्शन हमें इस वाली एज को सिलेक्ट करना है। मैट्रिक डाई 10.1.5 हमें Thread यहाँ पे अप्लाई करने हैं। कट Thread, बाकी सब एज it is रखना है हमें। और यहाँ पे ऑफसेट, ऑफसेट 5 एम एम हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे रिवर्स साइड और ओके कर देना है। देखिए इस तरह से ये Thread हमारे क्रिएट हो गए हैं। अप टू सिलेक्शन में ये आउटर एज सिलेक्ट करनी है हमें और ओके कर देना है।
फिर से हमें होल विजार्ड के ड्रॉप डाउन में जाना है और Thread सिलेक्ट करना है। Thread सिलेक्ट करने के बाद फिर से इस वाले एज को सिलेक्ट करना है। Thread लोकेशन, Thread लोकेशन हमारी ये रहेगी। Up to selection, up to selection में हमें इस वाली एज को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे ऑफसेट हम फाइव एम एम पहले से अप्लाई कर देते हैं। रिवर्स, दूसरा एज इट इज़ रखना है और ओके कर देना है। तो देखिए इस तरह से ये यू, U-bolt तैयार हो गया है। इसका अपीयरेंस हम सेट करेंगे। स्टील में जाना है। स्टील में जाने के बाद यहाँ पे कार्बन स्टील अप्लाई कर देना है। तो हमारा फर्स्ट पार्ट तैयार हो गया है। अब हम सेकंड पार्ट क्रिएट करेंगे। अब हम यहाँ पे पार्ट टू इसका क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले टॉप प्लेन सिलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे देखिए सेंटर पॉइंट स्ट्रेट स्लॉट, इसकी लेंथ रहेगी थर्टी एम एम और इसकी रेडियस है टेन एम एम। फिर सेंटर सर्कल यहाँ पे क्रिएट करने हैं। दो सेंटर सर्कल यहाँ पे हमने क्रिएट किए है। इसकी साइज है टेन पॉइंट फाइव डायामीटर। दोनों सर्कल को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद मेक रिलेशन इक्वल कर देना है। फीचर में जाना है और Extrude boss बेस अप्लाई करना है। Extrude boss base up to, इसकी हाइट रहेगी थर्टी एम एम, ब्लाइंड कंडीशन और ओके करना है।
फेस को सिलेक्ट करना है और सिंपली यहाँ पे कन्वर्ट एंटिटी कर देना है। फिर फीचर में जाना है Extrude boss बेस और इसकी इसकी हाइट रहेगी वन एम एम और ओके करना है। मिरर में जाना है। मिरर में जाने के बाद यहाँ पे फ्रंट प्लेन सिलेक्ट करना है और बॉस एक्सट्रूड टू जो हमने यहाँ पे अप्लाई किया था उसे सिलेक्ट करना है और ओके कर देना है। तो देखिए दूसरी साइड में भी ये एक्सट्रूड फेस अप्लाई हो गई है। Fillet में जाना है। Fillet में यहाँ पे one M M fillet apply करनी है और इन चारों अंदर वाली एजेस को सिलेक्ट कर देना है। कॉर्नर एजेस को हमें सिलेक्ट करना है और ओके कर देना है। फ्रंट प्लेन सिलेक्ट करना है और यहाँ पे एक सेंटर लाइन हम क्रिएट करेंगे इस तरह से। लाइन यहाँ पे एक्टिवेट करनी है और इस तरह से वापस बैक जाना है उसी पॉइंट पे, तो ये ऑटोमेटिक आर्क में कन्वर्ट हो जाएगा। तो देखिए एक स्केच हमने यहाँ पे क्रिएट किया है। अब इसके डायमेंशन हम अप्लाई कर देते हैं 22 mm। इसकी रेडियस रहेगी 9.5 mm। सिंपली इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है और इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है। मेक रिलेशन हॉरिजॉन्टल। इस पॉइंट से इस पॉइंट की हाइट रहेगी 13 mm और सिंपली इन तीनों लाइन को हमें सिलेक्ट कर देना है। मेक रिलेशन सिमेट्रिक। अब हमें एक ट्रायंगल यहाँ पे क्रिएट करना है।
इसकी लेंथ रहेगी थर्टीन एम एम और इसकी डिग्री हम ले लेंगे। इसका एंगल अप्लाई करना है थर्टी फाइव और इस लाइन से इस पॉइंट की लेंथ रहेगी फोर्टीन एम एम। सिंपली मिरर एंटिटी में जाना है हमें, इस ट्रायंगल को सिलेक्ट करना है, मिरर अबाउट इस लाइन को सिलेक्ट करना है और ओके कर देना है। सिंपली फीचर में जाना है आपको और Extrude cut अप्लाई करना है। Extrude cut अप्लाई करने के बाद ब्लाइंड कंडीशन मिड प्लेन और यहाँ पे काउंटर में वन, हमने ये वाली लाइन अभी क्लोज नहीं की थी तो इसे क्लोज कर देते हैं और ओके कर देते हैं। फिर से Extrude cut, देखिए तीनों हमारे स्केच सिलेक्ट हो गए हैं, ब्लाइंड कंडीशन मिड प्लेन और ओके कर देना है। देखिए इस तरह से ये इसका शेप भी कट हो गया है, क्लैम्प का शेप जैसा हमें चाहिए था ऐसा हो गया है। अब हम यहाँ पे Fillet अप्लाई करेंगे। Fillet 0.5, इन सारी एजेस को सिलेक्ट कर देना है, अंदर वाली और बाहर वाली। केयरफुली सिलेक्ट करना है सब, सारी जो भी जितनी भी हमें लाइनें यहाँ पे शो हो रही है वो सारी लाइनें ऊपर वा, साइड वाली सिलेक्ट कर देनी है।
और ओके कर देना है। फिर से Fillet में जाना है 0.5 और इस बार इस फेस को सिलेक्ट करना है और ओके कर देना है। अब हमें यहाँ पे कुछ रिब्स अप्लाई करनी है, तो इसके लिए राइट प्लेन सिलेक्ट करेंगे। राइट प्लेन सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे इसका व्यू चेंज करेंगे हम, लाइन पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे और ओरिजिन पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे, make relation sorry make relation vertical और ओके करना है। इस लाइन की लाइन की लेंथ रहेगी 15 mm और ओके करना है। अब हमें Swept boss बेस में जाना है। Swept boss बेस में जाने के बाद यहाँ पे सर्कुलर प्रोफाइल में इसकी साइज हम रखेंगे 0.5 mm और लाइन हमें ये सिलेक्ट करनी है और ओके करना है। चैम्फर अप्लाई करेंगे, चैम्फर 0.3 mm, इस वाली एज को सिलेक्ट करना है, अंदर वाली, और यहाँ पे इसे सिलेक्ट करना है और ओके करना है।
सर्कुलर प्रोफाइल में जाएंगे, सर्कुलर पैटर्न। सर्कुलर पैटर्न में जाने के बाद यहाँ पे देखिए स्वेप्ट और चैम्फर, इन दोनों को सिलेक्ट करना है और इसका डायरेक्शन हम इस अंदर वाले रेडियस को जो हमने सर्कल क्रिएट किया था वहाँ उसको सिलेक्ट करना है। इसकी डिग्री रहेगी एट, एट ऑफ डिग्री, एट की डिग्री रहेगी और यहाँ पे इसके पैटर्न रहेंगे seven, seven number of pattern, instant spacing eight number of degree, direction to इसमें भी एट नंबर, एट की डिग्री रहेगी और नंबर ऑफ पैटर्न सेवन और ओके करना है। बॉटम फेस को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे सेंटर स्लॉट हम क्रिएट करेंगे। ट्वेल्व एम एम इसकी हाइट रहेगी और इसकी विड्थ रहेगी three M M. Simply feature में जाना है और Extrude cut अप्लाई करना है। ब्लाइंड कंडीशन वन एम एम और ओके करना है। Fillet में जाना है। Fillet में जाने के बाद यहाँ पे वन एम एम Fillet इस अंदर वाली फेज पे अंदर वाली एज को सिलेक्ट करना है और ओके करना है। तो देखिए हमारा ये, ये पार्ट भी हमने क्रिएट कर दिया है। अब इसमें अपीयरेंस इसका अप्लाई कर देते हैं, कास्ट कार्बन स्टील, और इसके जो होल है उसे सिलेक्ट करने के बाद इसका अपीयरेंस रहेगा कार्बन स्टील। इसका कलर हम अप्लाई कर देते हैं, इसका कलर डिफाइन करते हैं ये और ओके कर देते हैं।
ये हमारा पार्ट टू भी हमने क्रिएट कर दिया है। अब हम इन दोनों को मिला के असेंबली तैयार करेंगे। अब हम असेंबली क्रिएट करेंगे। इसके लिए आपको न्यू में जाना है। न्यू में जाने के बाद यहाँ पे असेंबली सिलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे देखिए हमें कौन सी फाइल ओपन करनी है सबसे पहले, तो U-bolt हमें ओपन करना है। इसे सिलेक्ट करने के बाद ओपन कर दीजिए। आई बटन में जाके आप ओरिजिन को ऑन कर देना है और ओरिजिन के इस पॉइंट को, इस पॉइंट के ऊपर हमें क्लिक करना है और U-bolt की पोजीशन ये सेट हो जाएगी। फिर से आप आई बटन में जाके ओरिजिन को ऑफ कर दीजिए। यहाँ पे हम बैकग्राउंड चेंज कर देते हैं इसका प्लेन वाइट। फिर से इंसर्ट कंपोनेंट में जाना है। इंसर्ट कंपोनेंट में जाने के बाद हमारा सेकंड पार्ट था क्लैंप एडेप्टर, इसे ओपन करना है। मेट में जाना है। मेट में जाने के बाद इसका इस अंदर वाले होल को सिलेक्ट करना है और इस U-bolt के इस जो Thread है इसकी आउटर फेस को सिलेक्ट करना है। मेक रिलेशन कोसेंट्रिक और ओके कर देना है। इसी तरह इस वाले ओके, ये दोनों साइड में ये सेट हो गया है। ओके, ये नहीं, इसे भी अब हमें सेट करना है। तो फिर से हम मेट में जाएंगे। मेट में जाने के बाद फिर से वही प्रोसेस हमें सेट करनी है। इसका आउटर फेस सिलेक्ट करनी है और इसके इनर फेस सिलेक्ट करनी है। मेक रिलेशन कोसेंट्रिक और ओके कर देना है। Select mate, select this face and this face, distance between two face 13.5 mm, 13.5 mm and okay. अब हमें Toolbox में जाना है, Design library में। Design library में जाने के बाद यहाँ पे देखिए Toolbox है। Toolbox में जाने के बाद यहाँ पे अनसिमेट्रिक, अनसिमेट्रिक में जाने के बाद नट फोल्डर को ओपन करना है, हेक्स नट, और हेक्स नट में इस यहाँ से देखिए हेक्स नट स्टाइल वन, इसे इंसर्ट कर देना है। साइज इसकी रहेगी एम टेन, डबल चैम्फर और इसके Thread रहेंगे सिमेटिक और ओके करना है।
देखिए इन दोनों नट को यहाँ पे हम इस तरह से छोड़ देंगे और अलग से हम इसके मैट सेट करेंगे। तो मेट में जाना है। मेट में जाने के बाद यहाँ पे इस एज को सिलेक्ट करना है। इस एज को सिलेक्ट करने के बाद आप इसके बोल्ट के एज को सिलेक्ट करना है, जो ऊपर वाली फेस है उसे सिलेक्ट करना है और ओके करना है। इसी तरह इसमें भी हम ऐसे ही करेंगे, इसके अंदर वाली फेस को सिलेक्ट करेंगे और बोल्ट के इस डायमीटर वाली फेस को सिलेक्ट करेंगे। अब हमें मैकेनिकल Thread में जाना है और यहाँ पे स्क्रू, स्क्रू को सिलेक्ट करना है, इसके आउटर डायमीटर को सिलेक्ट करना है, उसके इनर, इनर Thread के Thread को सिलेक्ट करना है और इसकी पिच यहाँ पे हमें एंटर करनी है 1.5 mm और इस तरह से ओके कर देना है। इसकी, इसका मैट भी हम सेट, सेट कर देते हैं इस तरह से। स्पेस को सिलेक्ट करना है और इनर फेस को सिलेक्ट करना है। Thread रिवर्स 1.5 और ओके करना है। फिर से मेट में जाएंगे। मेट में जाने के बाद यहाँ पे इस फेस को सिलेक्ट करना है, इस नट के इस फेस को सिलेक्ट करना है और इस फेस को सिलेक्ट करना है। फिर से फेस को सिलेक्ट करना है, नट की फेस को सिलेक्ट करना है और ओके कर देना है। देखिए इस तरह से हमारा ये क्लैंप रेडी हो गया है। इसकी असेंबली भी कंप्लीट हो गई है। वीडियो आपको पसंद आया होगा, अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको ऐसे ही नए-नए प्रोजेक्ट रोज़ मिलते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।